बच्चो, आज मैं तुम्हें एक बहुत ही प्रेरक कहानी सुना रही हूँ, जिसका शीर्शक है, ओहो, यह तो कमाल हो गया, उत्तर भारत के मैदानों में वसंत सीग्र आ जाता है, उसकी छटा बड़ी मनोहारी होती है, रंग रंगीले तरह तरह के फूलों की सुगंद वाता वरन में तैरती रहती है, वसंत के आगमन के साथ ही प्रवाशी पक्षी हिमाले और सुदूर साइब एरिया से गर्मी और बोजन की तलाश में केवला देव घना, दिल्ली और उसके आसपास के क्षेतरों में आते हैं, तथा वे खिले फूलों के इर्द गिर्द मंडराते र वही वाह, यहां कितने सुंदर फूल हैं, पर जहां हम रहते हैं वहां तो एक भी फूल नहीं खिलता, इतना अच्छा होता, हमारे देश में भी ऐसे फूल खिलते, ऐसी ही सुहावनी रितु होती, तो हम निहाल हो जाते, तबी दूसरा पक्षी बोल पड़ा, फूल बड़ आसपास खिले हुए थे, उन्होंने मन ही मन ठान ली, कि वे उतर में पक्षियों के ठंडे परदेश में जरूर जाएंगे, किन्तु बंदूओं हम जाएंगे कैसे, एक फूल ने कहा, हमें तो प्रकरती जहां लगा देती है, वहीं रहना हमारी मजबूरी है, दूसरे फूल तो उन्होंने अपने मन की बात बता दी, वहां पहुंचाने की प्राथना की, सुनकर हवा हस पड़ी, उत्तर में तो बरफी बरफ नजर आती है, मैं भी बरफ सी ठंडी हो जाती हूँ, तुम वहां जाकर क्या करोगे, सर्दी के मारे जल्दी ही मुर्जा कर गिर पड़ोग लेकिन चारों फूल अपने निश्चा पर डटे रहे, दूसरे दिन हवा के पास बड़े वेग से पहुंची, उसने उन्हें जग जोरा, चारों फूल तहनी से तूट कर वायू में उड़ने लगे, देखते देखते वायू उन्हें उड़ाती चल पड़ी, परवासी होती जा रही थी, फूलों की रंगत उड़ने लगी, उनकी पंखुडियां मुरजा गई, बीच बीच में वायू उन्हें बार बार पूछती, कहो तो लोड़ चले, मेरा तो कहना है, आगए जाने मूरखता है, आप तो आगए और आगए चलती रहे, फूलों ने बड़े उत्सा से कहा, हम मरने से नहीं डरते, फूलों ने बहादरी से कहा, रास्ते में ने जाने कितने नदी नाले पार किये, कितने पहाडों के शिखर पर से उड़ना पड़ा, वायू उन्हें गहरी घाटियों के उपर ले गई, घाटियों में कोहरा चाया था, वे आगए और आ के मारे मेरी हालत बहुत दूरी हो रही है एक फूल वहीं घाटी में ठहर गया दूसरे ने भी एक जील के किनारे चटान की ओट में अपना घर बनाना तै किया वहां हवा का वेक धीमा था दो फूलों के आगरे पर वायू उन्हें एक पहाड के शिखर पर लेकर पहुंची वह सावधानी से चटानों के बीच रख दिये चारों फूल अपनी अपनी जगें पर जम गए किन्तु धूपने मिलने से उनकी रंगत फिकी पड़ गई बच्चों वे कभी कभी उदास होकर सोचते शायद इस बरफीले क्षेतर में आकर उन्होंने बड़ी गलती की लेकिन फि आने वाले व्यथित पक्षियों की कितनी खुशी होगी जब प्रसनता से चह चाहते हुए बोल उठन ओहो यह तो कमाल हो गया यहां पहले तो कभी फूल नहीं खिले थे और सचमुच दक्षिन में शीत रितू बिता कर आए पक्षियों ने उन फूलों को देखा तो मारे प सब दिशाओं में फूल खिला चुकी थी उसे सर प्रतम इस सेतर में चार फूल दिखाई दिये वसंत ने पुछा नन्यों कोमल फूलों तुम यहां कैसे आ पहुंचे मुझे तो पहले कभी नजर नहीं आये यहां फूलों ने वसंत को अपने आने का कारण बताया वसंत की आखों में आशू छलक आए सोचा दूसरों के जीवन में फुशी भरने के लिए इन कोमल फूलों ने कितना कस्ट जेला है कितना त्याक किया है मुझे इन फूलों की सुरक्षा के लिए कोई उपाय करना पड़ेगा वसंत ने अपने मितर सूरज से थोड़ी किरने लेकर प फिके पड़े रंग गहरे होने लगे हवा ने उनकी महग दूर दूर तक फैला दी प्रवासी पक्षियों ने ये बात दूसरे फूलों को बताई सुनकर और भी अनेकों फूल हवा की सहाई तैसे अपने बंदों के पास जाकर रहने लगे अब वहां हर तरफ फूली फूल दीर है